हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मेरा नाम है दीपक चौरसिया और आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताऊंगा जो आपको ज़रूर करनी चाहिए। उसके करने से आपके आईफोन की बैटरी ही नहीं बल्कि आपको और भी बेनिफिट्स मिलेंगे। तो आपको वो सारी चीज़ें जो है ज़रूर करनी चाहिए अपने किसी भी आईफोन में। जो फ़ोन में ये चीज़ें अगर हैं, जैसे कि फेस आईडी मास्क मेरे iPhone 6s में नहीं है, तो अगर आपके फ़ोन में है तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि उसके साथ आपको करना क्या है। तो यहाँ पे अगर आप इस चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर एप्पल से रिलेटेड, एप्पल के टिप्स से रिलेटेड, एप्पल के अपडेट से रिलेटेड बराबर जो वीडियो हैं वो आपको मिलती रहती हैं। तो सबसे पहली चीज़ आपको जाना है सेटिंग में, फिर जाना है ऐप स्टोर में, और वहाँ पे जाके आपको करना क्या है। सबसे पहले आपको गाइस यहाँ पे जो सबसे पहले in app rating and review वाला ऑप्शन है इसको ऑफ कर देना है। आपने देखा होगा कोई ऐप आप यूज़ करते होगे तो बार बार पूछता होगा हमें रेटिंग दो, बताओ इस ऐप के बारे में यूज़ कर रहे हो क्या है, तो वो आपको इरिटेट कर रहा होगा। इसलिए आपको वो इरिटेट ना करे, वो आपको इरिटेशन ना हो, तो आपको ये ऑप्शन जो यहाँ पे ऑफ कर देना है। अगली चीज़ यहाँ पे सेम यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता होगा और ऑटोमेटिक डाउनलोड्स का जो है ऑप्शन मिल जाता होगा। तो यहाँ पे इन दोनों को ही ऑफ कर दीजिए, इससे आपकी बैटरी भी बचत होगी और अपने आप कोई जो है आपका ऐप जो है वो डाउनलोड नहीं होगा। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से इसको ऑन ऑफ कर सकते हो, अगर आपको नीड है तो ऑन कीजिए, अदरवाइज़ इसको भी आप ऑफ कर दीजिए। बहुत ही काम की चीज़ें हैं, आपकी बैटरी जो है काफ़ी अच्छा चलने लगेगी। ये जो सारी चीज़ें बता रहा हूँ, अगर आप ये सारी चीज़ें अपने फ़ोन में जो है करते हैं तो। अगली चीज़ यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिन्हें आईफोन 12 के लिए, ये आईफोन 12 और 13 सीरीज़ के लिए हम सभी जानते हैं iPhone 6s में फेस आईडी तो है नहीं, सिर्फ टच स्क्रीन वाला अपना एक ही ऑप्शन था यहाँ पे। तो जिन लोगों के फ़ोन में फेस आईडी विद मास्क जो है काम कर रही थी, उसको आपको जो है ऑफ़ कर देना चाहिए। क्यों ऑफ़ कर देना चाहिए अभी मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ प्रूफ के साथ। गाइस अभी भी मेरा जो एक्सपीरियंस है iPhone 12 Pro के साथ वो उतना अच्छा नहीं है सच में। हालांकि ये फीचर अच्छा है, लेकिन मेरे iPhone 12 Pro में काफ़ी दिक्कत होती है जब भी मैं इसको यूज़ करता हूँ। और हमेशा तो मास्क आज के टाइम पे कोई यूज़ नहीं कर रहा है, तो वहाँ पे आपको इस फीचर को ऑफ़ कर देना चाहिए अगर आप इसका इस्तेमाल कम करते हैं। इससे बैटरी भी खपत कम होगी और ये थोड़ा अजीब टाइप का लगता है, थोड़ा स्लो परफॉर्म करता हुआ दिखता है। अगली चीज़ यहाँ पे आपको पासवर्ड ऑटोफिल का जो ऑप्शन दिख रहा होगा इसको तुरंत ऑफ कर देना चाहिए, क्योंकि गाइस आपको कोई भी आईफोन ले लेता है अगर यूज़ करने के लिए तो आपके जो सारे पासवर्ड हैं वो अपने आप ऑटोफिल हो जाएंगे, मतलब उसको कहीं भी यूज़ करना होगा तो वो यूज़ कर लेगा। अगली चीज़ यहाँ पे अगर आपका आईफोन लॉक्ड है, अलाउ एक्सेस when locked, तो यहाँ पे आपको जो है कुछ ही चीज़ें यहाँ पे अलाउ करनी चाहिए, सारी चीज़ें अलाउ नहीं करनी चाहिए। मान लीजिए आपका फ़ोन कोई और यूज़ कर रहा है तो आपके फ़ोन में कोई चीज़ें हैं वो देख सकता है। यहाँ पे अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हो कि कौन सी चीज़ आप जो है अनेबल करना चाहो दिखा सकते हो और कौन सी चीज़ आप जो है प्राइवेट रखना चाहते हो। तो अपने हिसाब से इस फीचर को भी ऑफ़ कर लो, ऑन कर लो, अपने हिसाब से जो आपको ठीक लगे। और ये बहुत ही काम की चीज़ है, अगर आप ऐसा करते हो तो आपकी बैटरी भी अच्छी चलेगी और एक प्राइवेसी तो होती ही है, वो आप सभी जानते हैं कितनी इंपॉर्टेंट है सभी के लिए आज के टाइम पे। तो अपने हिसाब से कोई भी अपने ऑप्शन को ऑन ऑफ कर सकते हो।
अगली चीज़ यहाँ पे मैं बताऊँगा आपको जो है कि अभी आपको लोकेशन सर्विस जो है बहुत ही ज़्यादा बैटरी ख़त्म करती है। तो आपको जाना है प्राइवेसी में, फिर जाना है लोकेशन सर्विस में। यहाँ आपको सबको ऑफ नहीं करना है, सबको ऑफ करने से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। यहाँ पे सभी को ऑन भी नहीं करना है। जैसे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मैंने सबको वाइल यूजिंग, यानी कि जब मैं यूज़ कर रहा हूँ तभी वो मेरी लोकेशन का पता करें। लेकिन कई सारे ऐसे ऐप्स हैं जिनको हमें लोकेशन परमिशन देने की ज़रूरत ही नहीं है, बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए, मतलब ऑफ ही रखना चाहिए। मान लीजिए यहाँ पे मैंने कॉल ब्रेक का जो है गेम डाउनलोड कर रखा है, अब इसको मतलब कोई नीड ही नहीं है कि मैं गेम खेल रहा हूँ इसको लोकेशन का पता चले, तो यहाँ पे बंद कर देना चाहिए। नेवर अगर कर देते हो तो सबसे बढ़िया ऐसे ऐप्स के लिए। और अगर आप चाहते हो कि कुछ ऐप्स को आपका डाटा का पता चलता रहे तो यहाँ पे इस ऑप्शन को ऑफ कर दीजिएगा। ये जो आपको नीचे लिखा है प्रीसाइज लोकेशन का, इसको ऑफ कर दीजिएगा। और जब आप ऑफ़ कर देंगे तो वहाँ पे जितनी लोकेशन होगी उसी टाइम पे वहीं का उसको दिखाएगा, यानी कि करंट लोकेशन आपको जो है वो आपकी शो नहीं करेगा। तो ये अच्छा फीचर है, आपको इसको भी जो है यूज़ करना चाहिए। अगली चीज़ गाइज इसी में है system service significant location turn off कर दीजिए। इसका भी यहाँ पे जाइए सेटिंग में और यहाँ पे आपको जाना है सबसे नीचे और इसको कर देना है गाइज ऑफ। अपने हिसाब से अपने इस चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकते हो। सिग्निफिकेंट लोकेशंस का ये आपको बटन दिख जाएगा और यहाँ से इसको ओपन करके इसको आप ऑफ कर सकते हैं। इससे भी आपका जो लोकेशन है और वो आपका जो है काफ़ी सही रहेगा, मतलब आपको लोकेशन सबको पता नहीं चलेगा। तो ये फीचर आपको जो है बैटरी में काफ़ी हेल्प करेगा, आपकी बैटरी लाइफ इंप्रूव करेगा, तो बहुत ही काम आएगा, क्योंकि iPhone 6s में बैटरी से रिलेटेड बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती रहती है। इसलिए मैंने सर्च किया है और काफ़ी सारी अच्छी अच्छी टिप्स आप लोगों के लिए लाया हूँ, तो इनको ज़रूर फॉलो कीजिए अगर आप एक अच्छी बैटरी हेल्थ, अच्छी बैटरी लाइफ चाहते हैं अपने iPhone में। तो अगली चीज़ यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो iPhone 6s में तो नहीं है, लेकिन उसमें भी आपको आप आईफोन XR है, ऊपर के फ़ोन है उनमें होगी। यहाँ पे आपको एक फीचर दिखता होगा जब आप पर्सनल हॉट स्पॉट इस यहाँ पे ऑन करते होंगे मैक्सिमाइज कंपैटिबिलिटी का, तो उसको ऑफ कर दीजिएगा। वहाँ पे आप क्या होता है नेट का ज़्यादा खपत होती है। ये फाइव गीगा बैंड्स वाले में ज़्यादा है, जैसे आईफोन एस ई थ्री में है या फिर ट्वेल्व प्रो में है, ट्वेल्व सीरीज़ में है, तो उसको आप ऑफ़ कर सकते हो। अगर पर्सनल हॉटस्पॉट ऑन नहीं कर रहे हो तो यहाँ पे इसको भी आके सेटिंग में इसको भी ऑफ़ कर देना चाहिए, मतलब जब यूज़ करो तभी यूज़ करो, ऑन करो, अदरवाइज़ इसको ऑफ़ रखना चाहिए। अगली चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है रेज टू वेक, इसको यहाँ से तुरंत ऑफ़ कीजिए। बहुत ही अनोइंग लगती है गाइस जब अपने फ़ोन को लॉक रखा है फिर आप टच कर रहे हो, देख रहे हो, तो बार बार ये जो है ऑन हो जाता है। तो इस चीज़ से काफ़ी लोग परेशान हैं, इससे बैटरी की भी खपत होती है और आपको जो है काफ़ी इरिटेट करती होगी ये चीज़। जब भी आप फ़ोन उठाते होते हैं तो ये जल जाता है, मतलब ऑन हो जाता है। तो इस चीज़ को आप ऑफ़ करना चाहते हो तो रेज टू वेक को जो ऑप्शन को यहाँ पे आप डिसेबल कर सकते हो, इससे भी काफ़ी बैटरी में आपको जो है हेल्प मिलेगी।
अगली चीज़ है turn off background app refresh. यहाँ पे आप जा सकते हो सेटिंग में, जनरल में, और यहाँ पे बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश जो है आपको सारे नहीं करने, जो सोशल मीडिया होते हैं, जो आप जानते हो ना कि इसमें नेट की खपत हो रही है और बैकग्राउंड में वो रिफ़्रेश होते रहते हैं, जिनकी नीड भी बहुत ही कम है, तो ऐसे आपको यहाँ पे तुरंत डिसेबल कर दीजिए, ऑफ़ कर दीजिए, डाटा भी बचेगा आपका और आपकी बैटरी भी बचेगी। तो ये बहुत ही काम का फीचर, आप जाइए अभी के अभी, अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो उन सभी ऐप्स को जो है ऑफ़ कर दीजिए जिनकी आपको जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है और फालतू में बैकग्राउंड में वो चलते रहते हैं और आपकी जो बैटरी है और इंटरनेट है वो खपत होता रहता है। तो जाइए सेटिंग में, बैकग्राउंड ऐप रिफ़्रेश में, यहाँ पे आप जाके अपने हिसाब से जो भी ऐप हो उसको आप डिसेबल कर सकते हो, आपकी बैटरी भी बचेगी और बैकग्राउंड में बार बार जो है आपका डाटा जो खपत होता रहता है वो भी नहीं होगा। अगली और लास्ट चीज़ आपको जाना है मोबाइल डाटा में। मोबाइल डाटा में जाने के बाद सबसे नीचे जाना है, यहाँ पे आपको सेलुलर का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आई क्लाउड ड्राइव का। यहाँ पे वाईफाई असिस्ट है और आई क्लाउड ड्राइव है, और हो सकता है आपके iPhone में एक और फीचर हो आई क्लाउड बैकअप। तो इन तीनों ही चीज़ों को यहाँ पे आप ऑफ़ कर दीजिए, इससे भी आपका जो है डाटा काफ़ी बचेगा और बैटरी भी बचेगी। बैकग्राउंड में ये अपलोड होता रहता है, पता नहीं अजीब अजीब कुछ भी होता रहता है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे जो आपकी ऑफ़ हो जाएंगी। तो जाके तुरंत इसको आप ऑफ़ कर सकते हो, ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है तो आप इसको ऑफ़ कर सकते हो, आपकी बैटरी लाइफ बहुत ही अच्छी चलेगी जैसी मेरी चल रही है। और अगला लास्ट फीचर यहाँ पे लो पावर मोड का इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे प्रूफ के साथ मैंने आपको दिखा दिया गाइस कि इसकी जो बैटरी कितनी बढ़िया चल रही है। आप लोगों ने देखा यहाँ पे करीब साढ़े तीन घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम है। ये सारी चीज़ें मैं अपने iPhone 6s में फॉलो करता हूँ, इसीलिए मुझे थोड़ा अच्छा बैटरी बैकअप मिल जाता है मेरे iPhone 6s में। आपके पास कोई भी iPhone हो, जो मैंने सारी चीज़ें बताई वो मोस्टली सभी iPhone में सेवन एट सिक्स एस में है, तो सारी चीज़ें जो है और सभी फ़ोन्स में होंगी, तो जाके उनको जो है फॉलो कीजिए और हमको भी फॉलो कीजिए। मैंने एक नया चैनल बनाया है यहाँ पे यूट्यूब का, बैंकिंग से रिलेटेड, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा गाइस। बहुत ही ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, तो प्लीज़ उसको जाके सब्सक्राइब कीजिए। बैंकिंग से रिलेटेड काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो मैं देता हूँ यहाँ पे। बहुत ही जल्दी वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट होने वाले हैं, तो हो सकता है कुछ अच्छा मैं गिव अवे करूँ, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बैंकिंग से रिलेटेड, पोस्ट ऑफिस से रिलेटेड काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो मैं बनाता हूँ। और ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपके पास iPhone है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि iPhone से रिलेटेड, एप्पल के अपडेट से रिलेटेड बहुत ही काम की वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। सो गाइस, मिलते हैं फिर किसी नई और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।